Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में MADHYA PRADESH राज्य के बारे में पढ़ने वाले हैं। MADHYA PRADESH से क्या-क्या STATIC GK निकल कर आपके exam, examination point of view के लिए जो इंपॉर्टेंट रह सकता है, हम लोग इस वीडियो में उस चीज़ को देखने वाले हैं। इससे पहले, इस वीडियो के पहले जो है मैंने दो राज्यों के बारे में आपसे करवाया है ये STATIC GK। आज का टॉपिक है हमारा MADHYA PRADESH और धीरे-धीरे करके हम लोग इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं हम लोग सबको कवर कर लेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग इस वीडियो को। सबसे पहले देखिए MADHYA PRADESH। आप पहले फिगर यहाँ समझिए MADHYA PRADESH का। ये देखिए, ये मैप हो गया आपका इंडिया का और MADHYA PRADESH कहाँ है, ये जो आप रेड देख रहे हैं ये हो गया MADHYA PRADESH। ठीक है, गॉट it. चलिए उसके बाद अब हम लोग यहाँ से देखते हैं MADHYA PRADESH के बारे में समझते हैं। MADHYA PRADESH जो है एक मतलब भारत का एक राज्य है, ठीक है। MADHYA PRADESH is a state in central India. MADHYA PRADESH का कैपिटल कहाँ है तो वो है भोपाल। MADHYA PRADESH का कैपिटल भोपाल है। MADHYA PRADESH का अगर लार्जेस्ट सिटी की बात करें, ओके, जहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है उस हिसाब से बात करें तो अगर हम लोग पॉपुलेशन की बात करें या लार्जेस्ट सिटी की बात करें तो इंदौर जो है ये सबसे अभी लार्जेस्ट सिटी है MADHYA PRADESH का। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट मेजर सिटीज़ हैं MADHYA PRADESH के, जैसे कि जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, ठीक है, ये कुछ मेजर सिटीज़ हैं MADHYA PRADESH के, जिसको आप लोग जानते भी होंगे और सिटीज़ के बारे में आप जाने या ना जाने, बट ये जो जबलपुर है, ग्वालियर है, उज्जैन है, इन सब सिटीज़ के बारे में आपने नाम कभी ना कभी सुना ही होगा, डेफिनेटली सुना होगा। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर एरिया वाइज, भारत में बहुत सारे स्टेट हैं और उन सारे स्टेट्स में अगर हम लोग एरिया वाइज बात करें तो MADHYA PRADESH का रैंक आता है 2, यानी कि सेकेंड लार्जेस्ट ये इंडियन स्टेट है अगर हम लोग एरिया की बात करें तो। फिफ्थ स्टेट है, फिफ्थ लार्जेस्ट स्टेट है अगर हम लोग पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन के मामला में क्या है, MADHYA PRADESH का रैंक है फिफ्थ। अगर हम लोग एरिया वाइज की बात करें तो एरिया में आता है आपका सेकेंड, फर्स्ट आता है आपका राजस्थान, सेकेंड आता है आपका MADHYA PRADESH। और उसी तरीके से अगर हम लोग पॉपुलेशन की बात करें तो पॉपुलेशन में आप जानते ही हैं पहला नंबर तो उत्तर प्रदेश का है, और वैसे अगर और पॉपुलेशन की बात करें तो फिफ्थ रैंक जो है ये MADHYA PRADESH का है। और ये अगर हम लोग बात करें कि अगर MADHYA PRADESH की जो बगल में जो नदी है, सबसे लंबा नदी है, वो है Narmada river. Okay, the state straddles the Narmada river. Next आप हम लोग देखते हैं यहाँ पर, अब देखिए ये अगर आप इस मैप को अगर आप ध्यान से देखें इस मैप को, तो एक चीज़ तो आपको दिख रहा होगा कि MADHYA PRADESH अगर यहाँ है तो इससे सटा हुआ बहुत सारा स्टेट्स है जो कि आप साफ क्लियरली देख सकते हैं। जैसे इस साइड आप देखिए राजस्थान, इधर देखिए उत्तर प्रदेश, यहाँ देखिए गुजरात, इधर महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, बिहार, मैं बिहार नहीं है आपका, तो ये सब जो है आपका एक तरह से बॉर्डर जो है ये MADHYA PRADESH से सटा हुआ है और भी राज्यों का। तो यहाँ पर अगर हम लोग पढ़ें तो यहाँ पे वही चीज़ दिया हुआ है आपका कि इट्स बॉर्डर Its border the state of Uttar Pradesh to the north east. अगर आप उत्तर प्रदेश का देखें तो नॉर्थ ईस्ट में आपका उत्तर प्रदेश है जो कि यहाँ पर है आपका। उसके बाद छत्तीसगढ़ है जो कि साउथ ईस्ट में है, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ साउथ ईस्ट। महाराष्ट्र यहाँ हो गया आपका साउथ में हो गया, गुजरात आपका वेस्ट में है और राजस्थान आपका नॉर्थ वेस्ट में है। तो टोटल कितने स्टेट हो गए? उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान। तो पांच ऐसे स्टेट हैं जो कि MADHYA PRADESH से सटे हुए हैं। तो ये एग्जाम में कभी-कभी क्वेश्चन भी आ जाता है, तो इस फिगर को आप जरा सा ध्यान से थोड़ा देखिए इस फिगर को। Okay, Uttar Pradesh, Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, Chhattisgarh, got it. चलिए नेक्स्ट हम लोग स्लाइड में चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड क्या दिया हुआ है आपका, यहाँ देखिए MADHYA PRADESH के बारे में हम लोग और भी कुछ जानते हैं। तो यहाँ पर आप पढ़ेंगे कि MADHYA PRADESH has the largest reserve of diamond and copper. Diamond हीरा का बात करें, कॉपर तांबा, ये सब का बहुत रिजर्व है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे भंडार है आपको डायमंड का और कॉपर का। तो लार्जेस्ट रिजर्व है। More than 30% of its area is under forest cover. और MADHYA PRADESH में अगर हम लोग जंगलों की बात करें, फॉरेस्ट की बात करें, तो 30% से ज़्यादा एरिया जो है MADHYA PRADESH का वो कवर है, किससे? फॉरेस्ट से कवर है। बिफोर 2000, ठीक है, before 2000 when Chhattisgarh was a part of MADHYA PRADESH. 2000 के पहले जो है छत्तीसगढ़ जो है ये MADHYA PRADESH का पार्ट था। यहाँ पर जो आप छत्तीसगढ़ देख रहे हैं इस मैप में, यहाँ आप देख रहे हैं ना छत्तीसगढ़, ये छत्तीसगढ़ पहले MADHYA PRADESH का ही पार्ट था, जो कि बाद में डिवाइड होकर छत्तीसगढ़ एक अलग राज्य बन गया। ओके, तो यही है यहाँ पर, इस चीज़ को समझिए कि before 2000 when Chhattisgarh was a part of MADHYA PRADESH. Next हो गया आपका, अगर हम लोग गवर्नमेंट की बात करें तो यहाँ आप देख सकते हैं कि governor कौन है MADHYA PRADESH के, तो लालजी टंडन है और ये 22वें governor है MADHYA PRADESH के, ये रहे लालजी टंडन। और चीफ मिनिस्टर की बात करें तो शिवराज, शिवराज सिंह चौहान जो हैं ये यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। याद रह गया आपको, governor Lalji Tandon, chief minister हो गए आपके शिवराज सिंह चौहान। MADHYA PRADESH के सिंबल की बात करें, हर जैसे इंडिया का अगर हम लोग राष्ट्रीय भाषा की बात करें तो वो हिंदी है, अगर हम लोग राष्ट्रीय खेल की बात करें, स्पोर्ट्स की बात करें तो हॉकी है। तो MADHYA PRADESH राज्य का जो आपका यहाँ पर अगर लैंग्वेज देखें आप तो हिंदी है, सॉन्ग देखें तो मेरा MADHYA PRADESH, डांस की बात करें तो मंच जो है ये यहाँ का डांस है, सिंबल है। मैमल्स की बात करें तो बारहसिंगा यहाँ का मैमल्स है। फ्रूट्स की बात करें तो मैंगो, ट्रीज़ की बात करें तो बनियान ट्री जो है ये यहाँ का MADHYA PRADESH का ये सभी सिंबल है। एक तरह से आप बोलते हैं राष्ट्रीय चिन्हित जो होता है सिंबल है MADHYA PRADESH का। अगर सिंबल की बात करें तो ये सब ही आपका दिया हुआ है। ओके, क्वेश्चंस हालांकि यहाँ से नहीं आते हैं कि MADHYA PRADESH का राष्ट्रीय मतलब उस स्टेट का आप, आ, बताइए कि MADHYA PRADESH का सिंबल कौन सा है फ्रूट्स के मामला में, तो मैंगो, ये सब क्वेश्चन नहीं आते, ये आपके इन्फॉर्मेशंस के लिए दिया गया है आपको। ओके, MADHYA PRADESH में बहुत सारे ऐसे सॉइल हैं जो कि यहाँ पर फाउंड होते हैं, ठीक है। The major types of soil found in the states are, तो जैसे कि ब्लैक सॉइल हो गया, ब्लैक सॉइल यहाँ पे फाउंड होता है, red, yellow soil, alluvial soil, okay, उसके बाद लैटराइट सॉइल। ये आपके चार से पांच टाइप के जो सॉइल हैं जो कि MADHYA PRADESH में अमूमन जो है आपको देखने को मिलेंगे। Black soil, red soil, yellow soil, alluvial soil and laterite soil जो है ये आपका यहाँ पर MADHYA PRADESH का मेजर टाइप्स ऑफ सॉइल है जो कि फाउंड होता है MADHYA PRADESH में। ओके, अब देखिए MADHYA PRADESH में बहुत सारे नेशनल पार्क्स भी हैं और आप विश्वास नहीं करेंगे, नेशनल पार्क से अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो 40% चांस होता है कि कहीं ना कहीं वो MADHYA PRADESH से ही रिलेटेड है, क्योंकि जो MADHYA PRADESH का नेशनल पार्क है एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस इन्हीं के आते हैं। ओके, जैसे अगर आप देखें तो पहला यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पे तो बांधवगढ़ नेशनल पार्क है। ओके, बांधवगढ़ नेशनल पार्क जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है MADHYA PRADESH का। कन्हा नेशनल पार्क कितनी बार पूछा गया है, कन्हा नेशनल पार्क कहाँ का है आपको, तो MADHYA PRADESH, ठीक है। Satpura national park very very important, Sanjay national park, Madhav national park, Van Vihar national park, Mandal plant fossils national park, Panna national park, Pench national park, okay, dinosaur national park. अब आप समझिए कि ये जो आपने देखा कि टेन टाइप्स के जो नेशनल पार्क है, इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि एग्जाम में मैंने जैसा बताया ना आपको कि फोर्टी परसेंट चांस होता है, ये जैसे कि पूछ सकता है आपसे कि कन्हा नेशनल पार्क, ओके, उसके बाद आपका पना, आ, पन्ना नेशनल पार्क जो है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ओके। उसके बाद अगर आप बात करें Van Vihar national park, Madhav national park, हालांकि मैं तो कहूँगा कि ये टेन का टेन ही आपको याद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ओके। तो ध्यान में रहेगा आपको ये सारे नेशनल पार्क जो हैं जो कि MADHYA PRADESH में आते हैं। हम लोग अगर देखें यहाँ पर रिलीजन की अगर देखें तो MADHYA PRADESH में अगर दो हज़ार ग्यारह के सेंसस की बात करें तो आपको भी पता है कि दस साल पे एक बार सेंसस होता है, तो जो पिछले बार जो सेंसस हुआ था वो दो हज़ार ग्यारह में हुआ था। नेक्स्ट है आपका दो हज़ार इक्कीस में होगा, जो कि कम ही चांस है क्योंकि कोरोना की वजह से हो सकता है कि डिस्टर्ब हो गया होगा, अभी ये सेंसस ना हो पाए दो हज़ार इक्कीस में, लेकिन हो जाएगा आपका बाईस तक के एंड में। तो अगर यहाँ पर अगर हम लोग अकॉर्डिंग टू सेंसस की बात करें तो नाइन्टी परसेंट जो ऐसे लोग हैं रेसिडेंट्स, रेसिडेंट्स लोग जो वहाँ रहते हैं, निवास करते हैं, उसमें हिंदुइज्म जो है ये नाइन्टी परसेंट लोग हैं, हिंदू लोग नाइन्टी परसेंट है, मुस्लिम जो हो गया वो six point five, five seven percent हो गया। तो आप देखेंगे कि हिंदू का जो मेजोरिटी है यहाँ पर MADHYA PRADESH में वो बहुत ही ज़्यादा है, ओके। जैन की बात करें, जैन धर्म की बात करें तो zero point seven eight percent यहाँ पर एक तरह से बहुत कमी है, बुद्धिस्ट भी बहुत कम है, क्रिश्चियंस भी बहुत कम है, सिख्स भी कम है, यानी कि ये सब तो नेग्लिजिबल ही आप समझे एक तरह से। बट मेन जो है ये आपका हिंदू है यहाँ पर।
ओके, अगर हम लोग लैंग्वेज की बात करें कि कौन-कौन सा लैंग्वेज जो कि MADHYA PRADESH में बोली जाती है, तो क्योंकि हिंदी, अ, हिंदू जो है आपने देखा कि 90% है, तो यहाँ पर 68% ऐसे लोग हैं जो कि हिंदी की, हिंदी भाषा का यूज़ करते हैं, 68%। ओके, उसके बाद मालवी जो है ये 6.45% है जो कि इस भाषा का you-, use होता है। बुंदेली हो गया आपको, ओके, बघेली हो गया, निमादी हो गया, तो ये सब हालांकि कुछ जो कि हैं कि आपको यहाँ पर लैंग्वेज यूज़ होता है MADHYA PRADESH में। अब देखिए वहाँ पर बहुत सारे रिवर्स भी हैं, जिसमें से अगर हम लोग बात करें नर्मदा रिवर्स की, MADHYA PRADESH में आपको जैसा मैंने आपको पहले स्लाइड्स में मैंने बताया था कि, अ, अगर बोले स्ट्रेटर्स के बारे में कि किस नदी के बगल में है MADHYA PRADESH सिचुएटेड है, तो वो है आपका नर्मदा। तो the Narmada is the longest river in MADHYA PRADESH। सबसे लॉन्गेस्ट रिवर की बात करें जो कि MADHYA PRADESH में हालांकि बहुत सारे रिवर्स हैं, उन रिवर्स में से बात करें तो नर्मदा जो है वो लॉन्गेस्ट रिवर है MADHYA PRADESH का। ओके, उसके बाद ताप्ती रिवर है, ताप्ती रिवर भी है आपको MADHYA PRADESH में। तो क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आ सकता है, क्वेश्चन यही पूछ सकता है कि आपके MADHYA PRADESH किस नदी के किनारे में है तो या बगल में है या वहाँ पे लॉन्गेस्ट है, तो नर्मदा ऐसे आ सकता है। हालांकि आपके बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए कि सोन रिवर जैसे गोदावरी, गोदावरी बेसिन, शिप्रा हो गया, कुंडा, गंगा बेसिन, बेटवा, गंगा बेसिन, चंबल, ये सब जो रिवर हैं ये कहाँ से सिचुएटेड है, तो ये सब हैं आपका MADHYA PRADESH से। तो ये इसमें से आपका एक ही इंपॉर्टेंट है जो कि नर्मदा के बारे में है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखते हैं। देखिए टोटल अगर इंडिया में बात करें यूनेस्को, यूनेस्को के बारे में, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था यूनेस्को होता है कि यूनिसेफ होता है, तो यूनेस्को के लास्ट में ओ आपको देखने को मिलेगा और ओ के बाद आता है पी यानी कि पेरिस। और यूनिसेफ जो होता है वो होता है उसका हेडक्वार्टर कहाँ होता है, वो होता है न्यूयॉर्क होता है। तो टोटल इंडिया में यूनिस, यूनेस्को की बात करें तो 38 ऐसे साइट्स हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंडर में आता है, 38 साइट्स। ओके, उसमें से जो आपको बहुत सारे हैं जो कि MADHYA PRADESH में, MADHYA PRADESH से बिलोंग करते हैं। तो जैसे कि खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स हैं जिसको लिस्ट किया गया था 1986 में यूनेस्को में। ओके, 1986 में यूनेस्को में खजुराहो ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स है। बुद्धिस्ट के जो सांची स्तूपा है उसको 1989 में शामिल किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। उसके बाद अगर रॉक शेल्टर ऑफ भीमबेटका जो है ये 2003 में जो है आ, शामिल किया गया था आपको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। तो एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं कि बुद्धिस्ट का जो सांची स्तूपा है ये कहाँ है, तो MADHYA PRADESH। खजुराहो कहाँ है, MADHYA PRADESH। Rock shelters of Bhimbetka कहाँ है, तो आपका MADHYA PRADESH हो जाएगा। तो ये सब क्वेश्चन आते हैं। हालांकि मैं एक वीडियोस बनाऊंगा जहां पर 38 जो यूनेस्को के जो साइट्स हैं उस कौन-कौन से हैं उसके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो बनाने का सोच रहा हूं, जो कि बहुत जल्द आपके सामने भी वो वीडियो बना के मैं डाल दूंगा।
अब देखिए MADHYA PRADESH में बहुत सारे ऐसे फोल्क डांस हैं जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फोल्क डांस से क्वेश्चंस डायरेक्ट आपके एग्जाम में आते हैं। तो जैसे कि कुछ मेजर अगर फोल्क डांस की बात करें तो जैसे कि राई, कर्मा, सैला, मटकी, घंगौर, ठीक है, ये सब जो कुछ आपके फोल्क डांस है, बंदाई, बरेदी, नौरता, अहीरी एंड भगोरिया, ये सब जो आपके फोल्क डांस है जो कि डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है। जैसे आपसे पूछ देगा कि मटकी जो है ये कहाँ का फोल्क डांस है, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, MADHYA PRADESH आपका जवाब होना चाहिए। कर्मा कहाँ का फोल्क डांस है, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, MADHYA PRADESH होना चाहिए। तो ये जो आप टेन देख रहे हैं folk dance, major folk dance, तो ये आपको एकदम याद कर लेना है आपको। जैसे राई, कर्मा, सैले, मटकी, घंगौर, बढ़ाई, बरेडी, नौरता, उसके बाद अहिरी एंड भगोरिया जो नेक्स्ट फोल्क डांस है ये सब MADHYA PRADESH से आते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए कुछ इंपॉर्टेंट डैम्स हैं जो कि डैम से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो राजघाट डैम्स, राजघाट डैम्स ये कहाँ पे, किस नदी के ऊपर है, तो देखिए बेटवा, बेटवा जो है, आ, बेटवा रिवर के ऊपर में ये राजघाट डैम है। क्वेश्चंस आ जाते हैं आपके एग्जाम में कि राजघाट डैम किस नदी के ऊपर बना हुआ है और कहाँ है, तो आपका जवाब होना चाहिए कि राज, राजघाट डैम MADHYA PRADESH में है और बेटवा रिवर के ऊपर में है। ओके, अब आपका हो गया, बरना डैम, ये कहाँ है, किस नदी के ऊपर, तो बरना रिवर के ऊपर। ठीक है, बरगई डैम किस नदी के ऊपर है, तो नर्मदा रिवर के ऊपर है। ओके, बन सागर डैम ये किस नदी के ऊपर है, तो सोन रिवर के ऊपर है। गांधी सागर डैम किस नदी के ऊपर है, तो चंबल रिवर के ऊपर है। इंदिरा सागर किस नदी के ऊपर है, तो नर्मदा रिवर के ऊपर है। तो यहाँ से तो एक चीज़ तो समझ में आ गया कि ये सारे रिवर्स हैं जो कि सिचुएटेड है MADHYA PRADESH में। तो जैसा कि मैंने प्रीवियस स्लाइड में भी बताया था आपको कि ये सारे रिवर्स जो कि MADHYA PRADESH से बिलोंग करते हैं, तो ये आप याद कर लेंगे, मुझे ऐसा लगता है। और क्योंकि, अ, PDF भी आपको मिल ही जाएंगे तो इससे क्या होगा कि रिविज़न जो है आप अच्छे से कर सकते हैं। ओके, बहुत सारे ऐसे थर्मल पावर प्लांट हैं जो कि MADHYA PRADESH में है। ठीक है, तो जैसे कि अमरकंटक जो थर्मल पावर स्टेशन है MADHYA PRADESH में है। Sanjay Gandhi thermal power station MADHYA PRADESH में है। Sant Singh, Singjai thermal power plant कहाँ है, तो आपका MADHYA PRADESH में है। Okay, Satpura thermal power station, देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत बार आपके एग्जाम में आता है कि सतपुड़ा थर्मल पावर स्टेशन ये कहाँ है, तो MADHYA PRADESH में है। Vindhyachal super thermal power station ये कहाँ है, तो MADHYA PRADESH में है। तो ये जो दो इंपॉर्टेंट थर्मल पावर स्टेशन आप देख रहे हैं ये आपके एग्जाम में क्वेश्चंस डायरेक्टली आता है, और ये कहाँ पे है, तो ये MADHYA PRADESH में है आपका। ओके, चलिए, बहुत सारे ऐसे वाटरफॉल्स हैं, कौन-कौन से वाटरफॉल्स हैं उसको भी देख लेते हैं हम लोग। तो चचाई FALLS जो है ये MADHYA PRADESH में है, ठीक है। क्योती FALLS MADHYA PRADESH, राजघाट प्रताप कहाँ है, सॉरी रजत प्रताप कहाँ है तो MADHYA PRADESH में है। घाटा FALLS कहाँ है तो MADHYA PRADESH में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट FALLS हो गए जो कि MADHYA PRADESH में हैं। तो चलिए, जितने भी इंपॉर्टेंट्स जो STATIC GK निकल कर सामने आ सकते थे MADHYA PRADESH का, मेरे हिसाब से मैंने बहुत सब चीज़ कवर कर लिया है। ओके, तो मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को, इस सेशन को भी आपने लाइक पसंद किया होगा, और मुझे ये भी उम्मीद है कि आप जो है PDF को डाउनलोड करके रिवीजन के तौर पे अब आप उसको अच्छे से याद कर सकते हैं। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट STATIC GK में। ओके, उसके सेशन में मिलेंगे किस, किसी और एक स्टेट के साथ, वहाँ पर हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए क्या कीजिए, आप अपना पढ़ाई करते रहिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।